जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2021 में माघ पूर्णिमा व्रत किस दिन है, माघ पूर्णिमा का व्रत आपको किस दिन रखना है एवं स्नान दान आपको किस दिन करना है। जी हाँ दोस्तों, माघ पूर्णिमा व्रत को लेकर लोगों के मन में असमंजस की स्थिति पैदा हो गई है कि व्रत किस दिन रखें, स्नान दान किस दिन रखें, क्योंकि दो तिथि को पूर्णिमा हो रही है। तो ऐसे में आज हमको बताएंगे कि आपको किस दिन व्रत रखना है, किस दिन स्नान दान करना है, उसकी संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। सबसे पहले आपको बता दें कि माघ पूर्णिमा के दिन सूर्य और चंद्रमा समसप्तक होते हैं, जिसके कारण इस दिन जल और वातावरण में एक अलग प्रकार की ऊर्जा आ जाती है। इसलिए इस दिन सुबह उठकर नदियों में स्नान करने से विशेष लाभ मिलता है। माघ पूर्णिमा के दिन सुबह उठकर स्नान के पूर्व संकल्प लेना चाहिए व्रत का। उसके बाद नियम अनुसार स्नान करें। स्नान आदि से निवृत्त होकर सूर्य को अर्घ दें। साफ वस्त्र धारण करना चाहिए, मंत्रों का जाप करना चाहिए। इसके बाद दान देना चाहिए। इस दिन उपवास रखने पर भी विशेष फल की प्राप्ति होती है। मान्यता यह भी है कि माघ पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु की पूजा करने के बाद तिल का दान करना चाहिए। इससे शुभ फल की प्राप्ति होती है। इसके लिए भगवान विष्णु को तिल चढ़ाने से पापों से मुक्ति मिल जाती है। इसलिए माघ पूर्णिमा के दिन तिल से भरा हुआ पात्र एवं ऊनी वस्त्र अवश्य दान करना चाहिए। अब चलिए जानते हैं माघ पूर्णिमा साल 2021 में किस दिन होगी, 26 फरवरी को या 27 फरवरी को। तो आपको बता दें कि पूर्णिमा तिथि का आरंभ 26 फरवरी दिन शुक्रवार को दोपहर तीन बजकर उनचास मिनट से शुरू होगा। वहीं पूर्णिमा तिथि की समाप्ति 27 फरवरी दोपहर एक बजकर छियालीस मिनट पे होगी। तो आपको बता दें कि उदया तिथि 27 फरवरी को है, इसलिए इस दिन मुख्य रूप से पूर्णिमा तिथि मनाई जाएगी और इसी दिन नदियों में स्नान से पुण्य की प्राप्ति होगी। जो पूर्णिमा व्रत रखकर चंद्रमा को अर्घ देते हैं उन्हें पूर्णिमा व्रत 26 फरवरी शुक्रवार को ही रखना चाहिए और भगवान सत्यनारायण की पूजा कथा भी 26 फरवरी को ही करनी चाहिए। किंतु पूर्णिमा का पुण्य काल का स्नान आपको 27 फरवरी को करना है। तो दोस्तों, आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.